जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 21 फरवरी 2021 रविवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रह नक्षत्र व चंद्रबल के प्रभाव से आज 12 में से 8 राशि वालों को कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता के योग हैं। वहीं अन्य राशि वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो मित्रों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल astro गुरुजी में। मित्रों यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज माघ मास शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि है, रविवार का दिन है और आज दिन की शुरुआत रोहिणी नक्षत्र से होगी और वृषभ राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज राहु काल रहेगा सायंकाल चार बज के पचास मिनट से आरंभ होकर के तो शाम के छह बज के पंद्रह मिनट तक राहु काल रहेगा। तो राहु काल के दौरान कोई भी शुभ नया व मांगलिक कार्य शुरू आप नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी भी आप नहीं करें। और आज दिशा शूल रहेगा पश्चिम दिशा में, तो आज के दिन आप पश्चिम दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। पश्चिम दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करके अथवा इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के बारह बज के बारह मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के सत्तावन मिनट तक सर्वश्रेष्ठ समय रहेगा। इस समय अवधि में आप किसी भी शुभ मांगलिक व नए कार्य की शुरुआत कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करना चाहते हैं तो यह समय सर्वश्रेष्ठ है। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आपकी राशि का स्वामी मंगल पाप ग्रहों की संगति में है। कड़वाहट को मिठास में बदलने की कला आपको सीखना चाहिए। जीवन साथी का सहयोग व सानिध्य आपको पर्याप्त मात्रा में मिलेगा और पंचम भाव दूषित होने के कारण संतान पक्ष से निराशाजनक समाचार आपको मिल सकते हैं। सायंकाल के समय कोई रुका हुआ काम बनने की संभावना रहेगी। आर्थिक पक्ष आज आपका बेहतर रहेगा। रात्रि का समय प्रियजनों से भेंट व आमोद प्रमोद में व्यतीत होगा। तो आज आपको भाग्य का साथ बहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए प्रातःकाल स्नान करने के बाद सूर्य देवता की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, लाल पुष्प अर्पित करें और ओम भास्कराय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृषभ।
वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन संतोषजनक रहेगा और शांति का दिन रहेगा। आज राजनीतिक क्षेत्र में किए गए प्रयासों में आपको सफलता मिलने के योग हैं। शासन व सत्ता से गठजोड़ का लाभ प्राप्त कर पाएंगे। नए अनुबंधों के द्वारा पद प्रतिष्ठा में वृद्धि के योग हैं। रात्रि में कुछ अप्रिय व्यक्तियों से मिलने से अनावश्यक कष्टों का सामना आपको करना पड़ सकता है, इसलिए धैर्य धारण करें। संतान पक्ष से कुछ राहत आज आपको मिलेगी। आज भाग्य पक्ष काफी अच्छा रहेगा, तो आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए प्रातःकाल स्नान करने के बाद सूर्य देवता को अर्घ्य देवें और इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें, ओम घृणी सूर्याय नमः। तो ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। राशि स्वामी की व्यग्रता के कारण किसी मूल्यवान वस्तु के खोने या चोरी होने का भय बना रहेगा, इसलिए अपने सामान की सुरक्षा अवश्य करें। संतान की शिक्षा या किसी प्रतियोगिता में आशातीत सफलता का समाचार मिलने से मन आपका हर्षित होगा। सायंकाल में कोई रुका हुआ कार्य आपका पूरा हो सकेगा और रात्रि में उत्साहवर्धक मांगलिक कार्यों में सम्मिलित होने का सौभाग्य प्राप्त हो सकता है। आज समाज में सहयोग प्रदान करने से आपको मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी। तो आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य देवता को लाल पुष्प अर्पित करें और ओम भास्कराय नमः इस महामंत्र का 108 बार जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि चंद्रमा एकादश भाव में उत्तम संपत्ति का संकेत दे रहा है। आजीविका के क्षेत्र में प्रगति कर पाएंगे। राज्य मान प्रतिष्ठा में वृद्धि के योग हैं। इसके अलावा संतान के दायित्व की पूर्ति आप कर पाएंगे। यात्रा देशाटन की स्थिति सुखद व फायदेमंद रहेगी। सायंकाल से लेकर रात्रि अंत तक शुभ व्यक्तियों का दर्शन व शुभ समाचार आपको मिलेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ पंचानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य देवता को तांबे के पात्र से अर्घ्य प्रदान करें और ओम दिवाकराय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आपकी राशि का स्वामी सूर्य ग्रह चार ग्रहों के मध्य में आ गया है। आमदनी के नए स्रोत आपके लिए निर्मित होंगे। आपकी वाणी की सौम्यता आपको सम्मान प्राप्त करवाएगी। शिक्षा और प्रतियोगिता में विशेष सफलता के योग हैं।
सूर्य ग्रह के कारण अधिक भागदौड़ और नेत्र विकार की संभावना रहेगी, इसलिए शारीरिक स्वास्थ्य का विशेष ध्यान दें। शत्रु पक्ष आपस में लड़कर के ही नष्ट हो जाएंगे, शत्रु जो होंगे आपके परास्त होंगे। तो आज आपको भाग्य का साथ 90% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 7 है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने पूजा कक्ष में शुद्ध घी का दिया जला करके सूर्य भगवान के इस महामंत्र का 108 बार जाप करें, ओम दिवाकराय नमः। तो ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आपकी राशि का स्वामी बुध ग्रह भाग्य वृद्धि आपकी कर रहा है। रोजगार, व्यापार, व्यवसाय के क्षेत्र में जारी प्रयासों में अकल्पनीय सफलता प्राप्त करेंगे। संतान पक्ष से भी संतोषजनक सुखद समाचार आपको मिलेंगे। दोपहर पश्चात किसी कानूनी विवाद या मुकदमे में जीत आपके लिए खुशी का कारण बन सकती है। शुभ खर्च और आपके मान सम्मान में वृद्धि के योग हैं। तो आज आपको भाग्य का साथ 90% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 5 है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्योदय के समय सूर्य भगवान की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। लाल पुष्प, पुष्प अर्पित करके ओम भानवे नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आपके चारों ओर सुखद वातावरण रहेगा। घर परिवार के सभी सदस्यों की खुशियां बढ़ेगी। कई दिनों से चली आ रही लेन देन की कोई बड़ी समस्या हल हो सकती है। पर्याप्त मात्रा में धन हाथ में आने से आपको सुख की प्राप्ति होगी। आपका कोष बढ़ेगा। विरोधियों का पराभव होगा। पास व दूर की यात्रा का प्रसंग प्रबल होकर के स्थगित भी हो सकता है। प्रणय संबंध में प्रगाढ़ता रहेगी और आप अच्छी उन्नति प्राप्त करेंगे। तो आज आपको भाग्य का साथ 85% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 6 है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल सूर्य देवता को अर्घ्य प्रदान करें और ओम आदित्याय नमः इस महामंत्र का 108 बार जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक। Vrishchik rashi वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आपकी राशि से तीसरे शनि एवं सप्तम भाव में चंद्र योग अभी 7 दिन तक और चलेगा। इसी के फलस्वरूप कुछ आंतरिक विकार जैसे वायु वायु संबंधित कोई समस्या आपको हो सकती है। आज का दिन इस सब सबकी जांच कराने और किसी अच्छे डॉक्टर आदि की सलाह लेने के लिए आपको व्यतीत करना चाहिए। अपने शारीरिक स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। रोग की अवस्था में आपका चलना फिरना काफ़ी ज़्यादा हो गया है। बेहतर होगा कि शरीर को पर्याप्त आराम दें। यदि आप मेहनत का काम करते हैं, शरीर को विश्राम देने की आवश्यकता है। खान पान पर संयम बरते, दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। वैसे आर्थिक पक्ष आज आपका पहले से काफ़ी उत्तम रहेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ पैंसठ प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्योदय के समय सूर्य भगवान को तांबे के पात्र से तीन बार अर्घ्य प्रदान करें और ओम भास्कराय नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आपके विरोधी भी आपकी प्रशंसा करेंगे। शासन व सत्ता पक्ष से निकटता व गठजोड़ का लाभ प्राप्त कर पाएंगे और ससुराल पक्ष से पर्याप्त मात्रा में सहयोग व समर्थन आपको मिलेगा। सायंकाल से लेकर रात्रि पर्यंत सामाजिक एवं सांस्कृतिक कार्यक्रमों में भाग लेंगे तो आपकी मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। किसी के साथ यादगार मुलाकात का योग बन रहा है। नए मित्र बनने के योग हैं। आज आर्थिक पक्ष पहले से काफी उत्तम रहेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर के पूजा कक्ष में शुद्ध घी का दिया जला करके सूर्य भगवान को मिठाई का भोग अर्पित करें और ओम घृणी सूर्याय नमः इस महामंत्र का 108 बार जाप करें। ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज पारिवारिक व आर्थिक मामलों में सफलता के प्रबल योग हैं। आजीविका के क्षेत्र में चल रहे नए प्रयास फलीभूत होंगे और अधीनस्थ कर्मचारियों का आदर व सहयोग पर्याप्त मात्रा में आपको मिलेगा। सायंकाल के समय किसी झगड़े विवाद में पड़ने से आपको बचना चाहिए। वाहन का प्रयोग सावधानी से करें। रात्रि में प्रिय अतिथियों के स्वागत का योग बन रहा है। आज माता पिता का विशेष ध्यान रहे, उनके आशीर्वाद से कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता के योग हैं। तो आज आपको भाग्य का साथ पंचानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान को तांबे के पात्र से तीन बार अर्घ्य प्रदान करें और ओम दिवाकराय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी।
अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आपके स्वास्थ्य में कुछ व्यवधान हो सकता है। खान पान पर संयम अवश्य रखें। आपकी राशि का स्वामी शनि क्योंकि मार्गी उदय चल रहा है, अतः निर्मूल विवाद, अकारण शत्रु उत्पत्ति और अपनी बुद्धि द्वारा किए गए कार्यों में हानि की संकेत देते हैं। तो आज आपको सतर्क रह करके कार्य व्यवहार करने की आवश्यकता है। कोई विपरीत समाचार सुनकर के अकस्मात यात्रा का योग बन सकता है, इसलिए सावधान रहें, सतर्क रहें। आज किसी भी झगड़े विवाद में पड़ने से बचें। वाहन का प्रयोग सावधानी से करें। वैसे आर्थिक पक्ष पहले की अपेक्षा काफी अच्छा रहेगा। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्यक्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर के पूजा पक्ष कक्ष में शुद्ध घी का दिया जला करके सूर्य भगवान के निमित्त लाल पुष्प अर्पित करें और ओम सूर्य नारायणाय नमः इस महामंत्र का 108 बार श्रद्धा पूर्वक जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन पुत्र पुत्री की चिंता तथा उनके कार्यों में व्यतीत होगा। दाम्पत्य जीवन में कई दिनों से चल रहा गतिरोध समाप्त हो जाएगा। बहनोई अथवा साले से आज लेन देन करने से बचना चाहिए। निकट संबंधियों से किसी प्रकार का लेन देन आपके लिए आज खतरा हो सकता है। धार्मिक क्षेत्रों की यात्रा और पुण्य कार्यों पर खर्च करेंगे तो दिन आपके लिए काफी बेहतर रहेगा। यात्रा में सावधान अवश्य रहें। बृहस्पति का त्रिकोण योग मूल्यवान वस्तुएं चोरी होने का संकेत करता है, इसलिए अपनी वस्तुओं का विशेष ध्यान रखें। तो आज आपको भाग्य का साथ सत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्योदय के समय सूर्य देवता को तांबे के पात्र में लाल पुष्प चंदन डाल करके तीन बार अर्घ्य प्रदान करें और ओम आदित्याय नमः इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। ऐसा करने से कार्यक्षेत्र में आपको विशेष सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।